पनोर मंक्रो जो सोचता है वो करता है कि मुख्यमंत्री नितीश कुमार पहुंच रहना है लेकिन देखिए ये राजि कारिकारनी की अहम बैठक है और इस अहम बैठक में एक बड़े नेता नहीं मौजूद है वो है ललन सिंग ललन सिंग इस बैठक में सिरकत नहीं कर रहे हैं बता दे आपको केंदुरिया मंत्री है राजिकारिकारनी के सदस भी हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ राश्टिकारिकारनी की है राजिकारिकारनी की सदस है ललन सिंग लेकिन वो इस बैठक में मौझूद नहीं है बड़ी बात यह है कि लगतार जिस प्रकार से बिहार में जो कयास लगाए जा रहे हैं उस बात को लेकर अब बिहार सरकार के मंत्रियों के बोल जो है वो हम आपको सुनवाएंगे किस तरीके से वही राग जब नितीश कुमार इंडिया एलाइंस बना रहे थे जिस राग को अलाप रहे थे मंत्री अब फिर उसी राग को अलाप रहे हैं भले ही कह रहे हैं कि मेरा विक्तिगत रहा है लेकिन राजिकार कारनी की बैठक के दिन इस तरह की बात कहना कहीं न कहीं बड़ा संकेत है यह कहना है कि प्रधान मंत्री के लायक है नितीश कुमार उनमें सारे वो गुन हैं न जाती न धर्म की बात करते हैं नितीश कुमार और प्रधान मंत्री के सारे गुन उनके पास है राजिकारिकारणी की एहम बैठक हुई है और इस एहम बैठक में तमाम बिहारसरकार के मंतरी, वधायक, वधान पारसद समेत जितने भी राजिकारिकारणी के सदस्य हैं वो इस बैठक में पहुँचे हैं ब्यार सरकार के मंतरी श्रवन कुमार हो लेसी सिंग या फिर बधाया को हो ये तमाम लोग पहुचे हुए हैं और अब बैठक भी शुरू हो गई आखिरकार वदान सबा चुनाव तो है ही लेकिन उससे पहले ये राजी कारिकारणी के हम बैठक क्यों और अब बैठक तो पिछली वार जिस तरीके से विजंदर यादब का जो लहजा था कि उनके पोस्टर से फोटो गाइब हो गया और बैठक में पहुचते हैं उन्हें कहा दिया कि हम तो जनता दल उनाइटिट के सदस ही नहीं अब उसके बाद जब मामला बिगड़ा तो फिर वो कह रहें कि मजाक कर रहे हलाकि ये अंदाजा लगाया जा सकता है किस तरीके का मजाक लेकिन इस बार विजंदर यादब हर पोस्टर में चाय हुए कही न कहीं जो चर्चा चल रहा है क्या बिहार में बिहार की सियासत में इंडिये में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है ये कहीं न कहीं इस बैठक के बाद पता चलेगा कि आखिरकार इस बैठक का एजेंडा क्या है लेकिन फिलाल मुख्य मंतरी डितीश कुमार पहुंच चुके हैं जनता दर युनाइटेड के प्रदेश कार्याले कां करने का टर तरी का है सबके लिए में करना सबक चलना कोई जाती बात नहीं करना पूरे भिहार वासी देश वासियों के बारे में सौचना झाल झाल